बताय जा रहा है कि 12 अक्टूबर को रात करीब साड़े आठ बजे दाउट ने खुद अफरीधी को फोन किया दाउट ने अफरीधी से कहा कि या तो वो अपना मूबन रखे या नतीजे भुकतने के लिए तयार रहे इस दोरान अफरीधी चुपचाप दाउट की बातों को सुनते रहे अफरीधी अभी लाहौर में रहते हैं लेकिन एक साल पहले तक वो उसी कराची शहर में रहा करते थे जहां दाउट शिपा हुआ है दाउट के फोन के बाद से अफरीधी को डॉन का डर सता रहा है आपको बता दे कि मियादाद और अफरीधी के बेच जारी विवाद की वजहा शाहिद अफरीधी की वो माग है जिसमें उन्होंने पाकिस्तान क्रिकेट बोट से अपने लिए फेरवेल मैच करानी की बाग कही है अफरीधी टेस्ट और वन्डे क्रिकेट से सन्यास ले चुके हैं वो सम्मान के साथ इंटरनेशनल क्रिकेट से अपनी विदाई चाहते थे लेकिन पाकिस्तान के कोच जावेद मियादाद ने कहा कि पैसे के लालज के कारण अफरीधी इस मैच की मांग कर रही है यही नहीं मियादाद ने अफरीधी पर मैच फिक्सिंग का आरोब ही लगाया है